मारुती जियर फेसलिफ्ट लॉंच होने को तयार, मौजुदा वर्जन के मुकाबले होंगे बड़े बदलाव देश की सबसे बड़ी वाहन निर्माता मारुती सिजुकी की उर से कई बहतरीन कारों को भारतिय बजार में बिक्री के लिए उपलब्द करवाया जाता है कमपनी जल्द ही अपनी कॉमपेक्ट सिदान कार जियर का फेसलिफ्ट वर्जन लाने की तयारी कर रही है इसे कब तक लॉंच किया जा सकता है और इसमें क्या बदलाव हो सकते हैं आएए जानते हैं भारतिय बजार में मारुती सिदुकी की उर से कई बहतरीन कारों और एस यूवी को ओफर किया जाता है कमपनी की उर से जल्द ही जियर के फेसलिफ्ट वर्जन को लान्च करने की तयारी की जा रही है इसमें क्या बदलाव किये जा सकते हैं और इसे कब तक लाँच किया जा सकता है हम इसकी जानकारिय आपको इस खबर में दे रही हैं आएगा जियर का फेसलिफ्ट वर्जन मारुती सुजुकी के उर से जल्द ही ZYEL के facelift वर्जन को भारतिय बजार में लॉंच किया जा सकता है मारुती अपनी Compact Sedan Car ZYEL के facelift वर्जन में कही हम बदलाव भी कर सकती है जिसके बाद यह अपने segment की सबसे बہतरी लिंकार बन सकती है फिलहाल कमपनी इसके facelift version की testing कर रही है कब होगी launch कमपनी की उर से अभी इस बारे में कोई आधिकारिक जानकारी को नहीं दिया गया है लेकिन उम्मीद की जा रही है कि जियल के facelift version को अगस्त के आखिर या सितंबर 2014 तक लाया जा सकता है इसके design, features में कई हम बदलाव किये जाएंगे इसके अलावा new year 2024 में company safety में भी कई नए features को दे सकती है बदलेगा जियर का engine मारुती की ओर से जल्द ही launch होने वाली new year 2024 में engine को बदला जाएगा और नया Z-series engine नई compact sedan car में मिलेगा इससे पहले इस engine को company की ओर से swift 2024 में भी दिया गया है कितना दमदार होगा engine मारुती की hatchback car new swift 2024 में company 1.2 liter का Z-series engine देती है जिसे 3 cylinder के साथ लाया गया है नई दिजाय में भी company की ओर से इसी engine को दिया जाएगा जिससे गाड़ी को 60 kilowatt की power 111.7 newton meter का top मिलेगा इसमें भी 5 speed manual और AMT transmission को दिया जा सकता है कैसे होंगे features company की ओर से दिजाय के facelift version में कई बहतरीन features को भी दिया जा सकता है इसमें single paint sunroof को भी दिया जा सकता है जो इस segment में पहली बार किसी car में offer किया जाएगा इसके साथ ही इसमें 360 degree camera, 6 air bag, ABS, EBD, ESP, Hill Hold Assist, Traction Control, Cruise Control, बढ़े infotenance screen, semi digital speedometer जैसे features मिल सकते हैं कितनी होगी कीमत company की नई सेदान Zier 2024 के launch के समय ही इसकी कीमत की जानकारी मिलेगी लेकिन उम्मीद की जा रही है कि company अपनी इस सेदान कार के facelift version की कीमत मौझूदा version से थोड़ी कम रख सकती है वीडियो को लाइक करे, कमेंट करे, शेयर करे और सबस्क्राइब जरूर करे